हेलो दोस्तों, welcome to my channel. मैं हूं स्मिता। दोस्तों, आज की video में हम बात करेंगे कि बच्चों के कान को कैसे साफ़ करते हैं। जब बच्चा छोटा होता है तो उसका हर काम मुश्किल होता है, लेकिन सबसे मुश्किल काम उसका कान साफ़ करना होता है। कान साफ़ करने से न सिर्फ कान की गंदगी निकलती है, बल्कि डेड सेल्स भी निकल जाती है। कान में जमा होने वाला वैक्स एक साधारण पदार्थ होता है जो सभी मानव के कानों से निकलता है। यह किसी प्रकार का संक्रमण नहीं होता और न ही इससे बच्चे के सुनने की क्षमता पर कोई असर पड़ता है। लेकिन अगर आपके बच्चे के कान में बहुत ज़्यादा वैक्स निकलता है तो आप डॉक्टर की सलाह ज़रूर लें। तो छोटे बच्चों के कान साफ़ करते समय हमें किन बातों का ध्यान रखना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए, तो चलिए हम जानते हैं। तो बच्चों के कान साफ करते समय हमें क्या नहीं करना चाहिए। तो सबसे पहला है, बच्चों के कान में कभी भी ऑयल ना डालें। आप कभी भी भूल कर भी बच्चों के कानों में ऑयल ना डालें, स्पेशली सरसों का तेल। पहले ज़माने में लोग क्या करते थे कि बच्चों के मालिश करते समय बच्चों के कान नाक में सरसों का तेल डाल देते थे, लेकिन अब आप बिल्कुल भी ऐसा ना कीजिएगा। ऐसा करने से क्या होता क्या है कि बच्चों के कान डैमेज हो जाते हैं और बच्चों के कान में पेन होने लगती है। अगर आप डॉक्टर से भी बात करेंगे तो डॉक्टर भी ये ऑयल डालने के लिए मना करते हैं। दूसरा है, बच्चों के ईयर ड्रम में कभी भी कुछ भी नुकीली चीज़ों का इस्तेमाल ना करें और न ही इसके अंदर तक साफ़ करें। अगला टिप्स है कि बच्चों के कान साफ करते समय कभी भी रुई का इस्तेमाल ना करें और न ही बेबी ईयरबड का इस्तेमाल करें, इससे बेबी का कान डैमेज हो सकता है। नेक्स्ट है कि कभी भी ड्राई होने पर बच्चे का कान को कभी साफ़ ना करें। बच्चे का कान ड्राई हो तो उसे बिल्कुल भी साफ़ ना करें, इससे स्किन में खिंचाव आ सकता है और कान डैमेज हो सकता है। अब हम आपको कुछ टिप्स बताते हैं जिससे हम बच्चे के कान को इजीली ही साफ़ कर सकते हैं, वो भी बिना किसी नुकसान के। तो पहला है, रोज़ाना नहलाने के बाद आप बच्चों का कान साफ़ करें। जब आप जब भी बच्चों को नहलाएं तो नहलाने के बाद आप उसे कान की सफाई करना ना भूलें, क्योंकि नहलाने के बाद बच्चों के कान से वैक्स इजीली ही निकल जाती है। इस समय कान ज़्यादा सूखा नहीं होता है और गीला होने के कारण कॉटन के कपड़े या रुई से आसानी से वैक्स निकल जाती है और इससे बच्चों को ज़्यादा तकलीफ़ भी नहीं होती है।
अगला टिप्स है, आप बेबी के कानों को साफ़ करते समय आप वाश क्लॉथ का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके लिए गुनगुने पानी में साफ़ सूती कपड़े को भिगोइए और उससे हल्के हाथों से बच्चों के कान को साफ़ करें। इस कपड़े से बच्चों के कान के अंदर और पीछे के भाग के आसपास के हिस्से को भी आप आसानी से साफ़ कर सकती है। हाँ, यहाँ ध्यान देने वाली बात यह है कि आप इस कपड़े को कानों के अंदर तक साफ़ ना करें, इससे बच्चों का स्किन डैमेज हो सकता है और उसके कानों में दर्द भी होता हो सकता है। नेक्स्ट है, आप बेबी के ईयर को क्लीन करने के लिए आप ईयर ड्रॉप्स का भी इस्तेमाल कर सकती है, लेकिन ईयर ड्रॉप्स इस्तेमाल करने से पहले आप डॉक्टर की सलाह ज़रूर लें। डॉक्टर अगर रिकमेंड करते हैं कि आप ये ईयर ड्रॉप बेबी के कानों में डालें, तभी आप ईयर ड्रॉप का इस्तेमाल कर सकती है। ईयर ड्रॉप डालने से पहले आप बच्चे को शांत और किसी भी चीज़ों में बिजी रखें या फिर उसे गोद में लिटाएं, फिर उसे कानों में ईयर ड्रॉप डालें। और ईयर ड्रॉप डालने के बाद 10 मिनट तक बच्चों को एक ही मुद्रा में जिस जिस साइड में आप ईयर ड्रॉप डाले हैं उस साइड में आप 10 मिनट तक उसे लेटा ही रहने दें। तो दोस्तों, आपको ये हमारी वीडियो कैसी लगी? अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.